Welcome to me time with Abhilasha. आज हम बनाने जा रहे हैं BREAD के बहुत ही आसानी से कम समय में बनने वाले tasty dahibade. ये Hidden Treasure dahibade हैं। इनके अंदर हमने फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट्स की स्टफिंग की है। BREAD के dahibade बनाने के लिए हमें चाहिए BREAD. BREAD के किनारों को हमें काट लेना है। मैं यहाँ दस BREAD यानी टेन BREAD यूज़ कर रही हूँ। एक BREAD से एक बड़ा बनेगा। और हमें चाहिए दही, दो कप दही। स्टफिंग के लिए आप फ्रूट्स या ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं। ये बच्चों के लिए स्पेशली Hidden Treasure dahi bade मैं बनाने वाली हूँ। उसके लिए हमें फ्रूट्स या ड्राई फ्रूट्स चाहिए। टू टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, टू टीस्पून भुना पिसा जीरा, काला नमक टू टीस्पून, चीनी स्वादानुसार, चाट मसाला टू टीस्पून, काली मिर्च पाउडर टू टीस्पून, पानी। बड़ों को गार्निश करने के लिए हमें चाहिए शुगर स्प्रिंकल्स, हरी चटनी, इमली की चटनी, पुदीना की पत्तियां और सेब। सबसे पहले BREAD के किनारों को हम काट के अलग कर देंगे। इन किनारों को आप फेंकिएगा नहीं, क्योंकि अपने आने वाले वीडियो में मैं इनसे एक बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही आसानी से बनने वाली recipe शेयर करने वाली हूँ, जो सभी को बहुत ही पसंद आएगा। BREAD के किनारों को काटने के बाद अब हम इन्हें छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और एक बड़े बाउल में डालकर इन्हें मैश करना है हमें। BREAD को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। अब ये देखिए, इस तरह से हमें इसे मैश कर लेना है। अब हम इसे एक और रख देंगे। अब हम दही में मसाले मिलाएंगे। दो कप दही हमने ली थी, इसमें हम डाल रहे हैं वन टीस्पून चाट मसाला, वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून भुना जीरा पाउडर और वन टीस्पून काला नमक और चीनी स्वाद अनुसार। अब हम इसे अच्छे से एक मिनट मिक्स करेंगे। चीनी और मसाले दही में अच्छे से घुल चुके हैं। अब इसमें से मैं हाफ कप के लगभग दही एक दूसरे बोल में निकाल लूँगी। बोल में जो हमने दही निकाली है इसे हम ब्रेड में मिक्स कर देंगे। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो की तरह तैयार कर लेंगे। इसे हमें बहुत हार्ड नहीं करना है, सॉफ्ट डो ही बनाना है इसका हमें। हल्के हाथों से ये डो हमें बनाना है। देखिए डो बिल्कुल रेडी है। हमें इसी तरह का डो चाहिए ताकि ये आपस में बस चिपक रहे हों। अब हम इसके बॉल्स बनाएंगे। बॉल्स बिल्कुल रेडी हैं, पर अगर आप बच्चों के लिए कुछ स्पेशल बनाना चाहते हैं तो मैं आपको हिडन ट्रेजर बड़े बनाना बताने जा रही हूँ। इसके लिए इन बड़ों के अंदर हमें उनके पसंद का कोई फ्रूट या ड्राई फ्रूट रख देना है और अब फिर से इनके बॉल्स बना लेना है। इसी तरह आप स्टफिंग के साथ या बिना स्टफिंग के भी बॉल्स को बना सकते हैं। अब हम इसी तरह सारे बॉल्स बनाते जाएंगे। बॉल्स बिल्कुल रेडी हैं। अब हम इन्हें सर्व कर सकते हैं। ये दही बड़े बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। आपके यहाँ कोई गेस्ट आए तो आप बस दस पंद्रह मिनट में उन्हें ये दही बड़े बना के सर्व कर सकती हैं। अब हम दही बड़े को सर्व करेंगे। इसके लिए हम सर्विंग प्लेट्स में बड़ों को निकाल लेंगे। अब इनके ऊपर हम दही डाल देंगे, जो हमने मिक्स दही बनाई थी मसालों के साथ और चीनी के साथ।
अब मैं इन्हें गार्निश करने जा रही हूँ। इसके लिए मेरे पास है हरी चटनी और इमली की चटनी। अब हम इसके ऊपर डालेंगे काला नमक, भुना जीरा पाउडर, चाट मसाला और लाल पिसी मिर्च। इन्हें हम पुदीने की पत्तियों से गार्निश कर रहे हैं। किड्स के लिए स्पेशली मैं आपको गार्निश करने के लिए टिप्स देना चाहूँगी। आप इन्हें शुगर स्प्रिंकल्स से, कलरफुल स्प्रिंकल्स से गार्निश करें। आप इन पर थोड़े से सेव डाल सकती हैं। इसके दही बड़ों पर हरी चटनी और इमली की चटनी नहीं डाली है। आप अकॉर्डिंग टू टेस्ट उनके दही बड़ों पर भी इमली की चटनी और हरी चटनी सर्व कर सकते हैं। इसे इमीडिएटली सर्व करें। I hope बच्चों को और बड़ों को ये recipe बहुत ही पसंद आने वाली है। Thank you for watching. Please like, subscribe and share.